Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम boat neck princess cut blouse बनाएंगे। इसे हम 35 साइज़ का बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लाइनिंग और मेन फैब्रिक लिया है। तो मेन फैब्रिक हमारे साड़ी में से जो पीस होता है वही लिया है हमने। इसकी कटिंग पहले हम पेपर पर करेंगे। तो देखिए, इसमें बैक के लिए बॉर्डर दी हुई है और स्लीव्स के लिए बॉर्डर दी हुई है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें प्रिंसेस कट और बोट नेक को कट कर लेना है। तो मैंने पेपर ले लिया, पेपर को फोल्ड किया। अभी यहाँ से हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। टोटल लेंथ 13.5 इंच रखनी है, 1 इंच मार्जिन के लिए लिया है और हाफ इंच हमने प्रिंसेस कट जो छोटा हो जाता है उसके लिए लिया है। तो 1.5 इंच का हमने इसमें मार्जिन ऐड किया है, तो 15 इंच लिया है। शोल्डर ले रहे हैं हम 7 इंच, शोल्डर का हाफ लेना है। आर्म होल ले रहे हैं 6.75 इंच। यहाँ से लाइन को ड्रॉ करेंगे, यहाँ से भी लाइन को ड्रॉ करना है। यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। चेस्ट है हमारी 35, उसका फोर्थ पार्ट होगा 8.75 इंच और 2 इंच हम मार्जिन का ऐड करेंगे। तो 35 लें या 36 लें, सेम ही होगा। 2 इंच मार्जिन का लिया है। वेस्ट है हम आप 29, उसका हाफ फोर्थ पार्ट लिया seven point seven point twenty five inch और 2.5 इंच टक्स के लिए और 2 इंच मार्जिन के लिए ऐड किया है। 1 इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। वन, सॉरी, हाफ इंच पर हमें शोल्डर को डाउन कर देना है। यहाँ से 3.25 इंच पे मार्क कर रहे हैं। टक्स पॉइंट आएगा हमारा 10 इंच पर। यहाँ से हमें 3.75 इंच लेना है। इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करना है। और टक्स की जो विड्थ थी वो हमने 2.5 इंच रखी है, तो 2.5 इंच पे मार्किंग करते हुए शेप देना है। ये देखिए, इस तरीके से शेप दिया और इस तरह से प्रिंसेस कट का शेप देना है। अब इन दोनों को मेज़र कर लेना है कि ये बराबर आ रही है कि नहीं। अगर बराबर नहीं आ रही है तो जहाँ पे बराबर आ रही है वहाँ तक मार्किंग करनी है और यहाँ से इस तरह से शेप दे देना है। इसको हम कट करेंगे।
तो देखिए हमने इसको कट कर दिया है। अब लाइनिंग फैब्रिक लेना है और पहले हम बैक पार्ट को कट करेंगे। तो यहाँ पर पहले हमें हाफ इंच का मार्जिन ऐड कर लेना है साइड से, वो हमारा आई हुक की पट्टी के लिए होगा। टोटल लेंथ हमने यहाँ पे 14.5 इंच रखी है। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। यहाँ पे शोल्डर का हाफ लेना है सेवन इंच और आर्महोल लेना है six point seventy five inch. Chest का फोर्थ पार्ट लेना है और टू इंच मार्जिन का ऐड करना है। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे हम। तो टू इंच मार्जिन के लिए और वन इंच बैक टक्स के लिए लिया है। यहाँ से लाइन को ड्रॉ करना है। तो देखिए हमने यहाँ पर वन इंच पे आर्महोल की साइड पर गोलाई देनी है। तो हमने आई हुक की पट्टी का यहाँ पर ऐड नहीं किया है, तो हमें क्या करना है, ये जो हमारा फैब्रिक है इसको इस तरह से कर देना है। यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन ऐड हो जाएगा, ठीक है। इसको हमने कट किया, आर्महोल को भी कट कर लेना है। अब जो फ्रंट वाला पार्ट है वो हमें रखना है और उसकी हमें मार्किंग कर लेनी है। जो प्रिंसेस कट वाला पार्ट है वहाँ पर हमें हाफ इंच मार्जिन ऐड करना होगा। तो दोनों साइड पर हम हाफ हाफ इंच का मार्जिन ऐड करेंगे। तो इसमें भी मार्जिन ऐड कर लिया। जो हमारा मेन फैब्रिक है सेंटर पर इस तरीके से इसको कट स्टिच जो थी उसकी निकाल देनी है। यहाँ पर हम स्लीव्स कट करेंगे तो स्लीव्स में देखिए एक साइड पर जॉइंट आएगा, ठीक है। तो अभी हम इसको इस तरह से स्ट्रेट में ही कट कर देते हैं। ये बॉर्डर जो है उसको भी निकाल देना है कट करके।
यहाँ पर ये जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है उसको रखना है और उसको कट करना है। अभी ये इतना जो फैब्रिक बचा है उसमें से हम इसको कट करेंगे। प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच कर लिया है, ये वाले पार्ट को भी स्टिच कर लिया है। अब हमें नेक को कट करना है तो नेक की विड्थ हम फोर इंच रखेंगे। नेक की विड्थ फोर इंच रखेंगे, नेक की लेंथ भी हमें फोर इंच रखनी है। आप चाहें तो आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से राउंड शेप देना है। देखिए इस तरह से स्टिच लगा ली है। मैंने यहाँ पे धागे वाली पाइपिंग यूज़ की है और इसे हमने गोल्डन कलर में कॉन्ट्रास्ट में बनाया है, ठीक है। तो इस तरह से नेक पर इसको स्टिच कर देना है। तो पहले हम प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच करेंगे और फिर हम ए, जो उसमें स्टिच लगानी ना नेक पर वो लगाएंगे। दोनों साइड के पार्ट पर स्टिच लगा लेनी है। और नेक पर अच्छे से आयरन भी कर लेना है और प्रिंसेस कट जो स्टिच लगाई है वहाँ पर भी आयरन कर लेना है। ये देखिए इस तरह से शेप आएगा। नीचे के साइड हम पाइपिंग लगा लेंगे। तो पाइपिंग हमको सिंगल फुट से ही लगानी है। नेक पर भी स्टिच लगाएंगे।
ये देखिए इस तरह से स्टिच कर लिया फ्रंट पार्ट को। आर्महोल की साइड पर गोलाई देनी है। नेक की विड्थ फोर इंच रखेंगे आयु की पट्टी को छोड़ते हुए। नेक की लेंथ हम यहाँ पे थ्री इंच रख रहे हैं। एक बॉक्स बनाकर राउंड शेप ड्रॉ करना है। ये बॉर्डर हम यहाँ पर लगाने वाले तो बॉर्डर का साइज़ हमको यहाँ पर ले लेना है और उसकी मार्किंग करनी तो हाफ़ इंच ऊपर नीचे एक्स्ट्रा लेना है फोल्ड करने के लिए। अब जितना भी ये नेक आ रहा है यहाँ पर हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ पर हम डिज़ाइन बनाएँगे। नेक की जो नीचे के साइड से विड्थ है इसकी वो 3.5 इंच रखनी है। आप अपने अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मेन फैब्रिक को भी कट कर देना है और साथ में स्टिच करना है लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को। सभी साइड से स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे। ये देखो इस तरह से स्टिच किया। ये वाला जो पार्ट है इसका सेंटर से कट करेंगे क्योंकि बैक में हमें आई हुक की पट्टी लगानी है।
ये देखिए इस तरह से साइड का एक्स्ट्रा जो है इसको कट कर देना है। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए हैं। अभी यहाँ पर हमें ऊपर नीचे दोनों साइड पर पाइपिंग लगानी है। अभी हमें इसमें पाइपिंग लगा लेनी है। यहाँ पर कॉर्नर पर एक कट लगाना है और इसको इस तरह से मोड़ देना है, फोल्ड कर देना है और फिर इसको स्टिच करना है। अब ये इसको इस तरह से पलटेंगे। ये देखिए दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से स्टिच करना है। यहाँ पर भी एक स्टिच लगा देंगे। ये देखिए स्टिच कर लिया है। अभी नीचे वाला जो पार्ट है उनको हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। और बैक में जो हमने टक्स लगाया था ना, वो टक्स अब हम यहाँ पर नहीं लगाएंगे क्योंकि बैक में हमारी ऑलरेडी डिज़ाइन इस टाइप की बन चुकी है। ठीक है, अभी हमें यहाँ पे हुक की पट्टी लगानी है तो लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए स्टिच करना है। ऊपर नीचे दोनों साइड से फोल्ड करना है और स्टिच कर लेना है। हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई है, आई की पट्टी लगानी है। इसको यहाँ से हम विड्थ में इसको थ्री इंच रखा है, ऊपर की साइड से स्टिच करना है। ऊपर नीचे दोनों साइड से फोल्ड करना है और स्टिच करना है। ये देखिए फ्रंट और बैक दोनों पार्ट कंप्लीट हो गए हैं। अब हमें स्लीव्स को देखना है, तो अभी यहाँ पर स्लीव्स देखने से पहले जो हाफ इंच वन इंच हमने बैक टक्स का लिया था ना, उसको इस तरीके से कट कर देना है, क्योंकि बैक टक्स हम नहीं लगा रहे। बैक पार्ट भी कंप्लीट हो गया है। अब हमें स्लीव्स को कट करना है। तो देखिए नॉर्मली यहाँ पर स्लीव्स की जो लेंथ है वो मैंने 9.5 इंच रखी है। तो 9.5 इंच मुझे टोटल स्लीव्स की लेंथ रखनी थी, बट इसमें हम फ्रिल लगाएंगे तो हमें इसको इतना कट नहीं करना। आपको जितनी भी लेंथ रखनी है और उसमें से आपको फ्रिल जितनी इंच की लगानी है आपको उसमें आपको माइनस कर देना है, ठीक है। तो अभी मैंने यहाँ पर इसको पूरा ले लिया, बाद में मैं इसको कट कर दूँगी। तो अभी इसमें हमें जॉइंट लगा लेना है। ये देखिए यहाँ से स्लीव्स को हम एक बार और कट कर देंगे। इसकी लेंथ कम करके तो यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे 9.5 इंच पर। स्लीव्स राउंड लेना है 12 इंच, उसका हाफ सिक्स और टू इंच मार्जिन का। अभी देखिए हमें इसकी लेंथ को कम करना है तो भी ऊपर के साइड से जैसा शेप देते हैं नॉर्मली वैसा शेप दे देना है, बट नीचे से हम इसको कट कर देंगे, ठीक है। अभी यहाँ पर नेक की जो ऊपर वाली लेंथ है वो हम सेवन इंच की रखेंगे, तो हमने इसको एट इंच का लिया है, ठीक है। ये देखिए सेंटर पर भी एक कट लगाना है, जो मेन फैब्रिक है उसको भी इसी तरीके से कट करना है। तो पहले हम इसमें पाइपिंग लगाएंगे। अभी यहाँ पर एक स्टिच और लगा देनी है। साइड से जितना एक्स्ट्रा को कट कर देंगे तो स्लीव्स हमारी कंप्लीट हो गई है। अब फ्रिल बनानी है। इसकी विड्थ हमने थ्री इंच रखी है। नीचे के साइड से हमें बहुत ही पतला सा इसको फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। यहाँ पर हमें इसमें प्लेट्स डालनी है तो टू इंच हम इसको प्लेन रखेंगे और फिर हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। और इसे हमें स्लीव्स राउंड के बराबर का रखना है। ये देखिए अब यहाँ पर हमें इस पर आयरन कर लिया। आयरन करने के बाद इसको यहाँ पर स्टिच कर देना है।
ये देखिए, शोल्डर को स्टिच करना है। ये देखिए, दूसरा शोल्डर भी सेम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। अभी हमें यहाँ पर स्लीव्स को स्टिच करना है, तो स्लीव्स का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था उसको हम फ्रंट में स्टिच करेंगे। दूसरी स्लीव्स भी सेम इसी तरीके से स्टिच करनी है। ये देखिए इस तरह से। अब इसमें हमें फिटिंग लगानी है, इसको काट देना। इस तरह से जितना भी एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर देंगे। Blouse को उल्टा करेंगे। एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ पे हमें फिटिंग लगानी है, तो सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। स्लीव राउंड का हाफ ले लेना है। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए फिटिंग लगानी है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये Blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो like and share and subscribe ज़रूर करिएगा।